नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो China और Taiwan के बीच में अब एक नई प्रॉब्लम सामने आ रही है। इस बार China का जो लेटेस्ट वेपन है Taiwan को परेशान करने के लिए, that is sand dredging. Basically अगर हम कहें सिंगल वर्ड में तो China इस बार सैंड का इस्तेमाल कर रही है in order to create a ruckus with Taiwan. यहाँ पे इस वीडियो में हम समझेंगे कि एग्जैक्टली China यहाँ पे क्या कर रहा है, China की क्या स्ट्रैटेजी है, एंड ऑल्सो बात करेंगे Taiwan इस चीज़ को लेके बेसिकली जवाब कैसे दे रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। याद रखिए, कोई भी आपको क्वेरी है तो मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। ऑल्सो studyIQ ऐप को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐप पे आपकी यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए हमने एक कोर्स लॉन्च किया है, पास्ट Prelims डिस्कशन कोर्स। यदि आप 2021 के पेपर की तैयारी कर रहे हैं, do not forget to buy this course. Specially वो लोग जो पहली बार यूपीएससी का exam दे रहे हैं, do consider to buy this course, right. Before we go into the depth of this issue, सबसे पहले हमें असल में समझना होगा कुछ ज्योग्राफी के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। और ये जो पूरा का पूरा असल में इशू है ये भी इन्हीं पर्टिकुलर आइलैंड्स के इर्द गिर्द घूमता है। देखिए, ये है आपका Taiwan, राइट, और Taiwan का कैपिटल आपको मालूम होगा ताइपेई है। उसके बाद ये आपकी China की बाउंड्री है, China का ये कोस्ट है। यहाँ पर हमने इस इमेज में आपको कुछ आइलैंड्स दिखाए हुए हैं। ये वाले सबसे इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं मात्सु आइलैंड्स, उसके बाद एक आइलैंड्स हैं किनमैन आइलैंड्स, और एक थोड़ा सा नीचे हैं जो कि इस इमेज में शो नहीं हो पा रहे हैं, somewhere over here which are called as the Pratas islands. ये तीनों आइलैंड्स जो हैं ये असल में Taiwan ही इनको गवर्न करता आया है, Taiwan का ही प्रशासन इनको चलाता आया है सिंस 1949। 1949 वो वाला साल था जब Taiwan और China के बीच में एक तरीके से चाइ-, जो China के बीच में उस टाइम पे सिविल युद्ध हुआ, जिसके वजह से Taiwan वहाँ से अलग हुआ और उन्होंने अपनी अलग एक तरीके से कंट्री बना ली थी। ये तीनों के तीनों आइलैंड्स जो हैं, ऑब्वियसली China इनके ऊपर Taiwan की सोवरेनिटी को नहीं मानता है, लेकिन इनको जो गवर्न है वो Taiwan ही कर रहा है। जो मात्सु आइलैंड्स हैं जिसकी हम यहाँ पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं, वो ताइपेई यानी कि Taiwan के कैपिटल से लगभग एक घंटे की दूरी पर हैं अगर फ्लाइट से बात करें तो, ठीक है। लेकिन अगर आप देखें जो मात्सु आइलैंड्स हैं वो China के कोस्ट के बहुत नज़दीक हैं। ताइपेई से तो लगभग एक घंटा लगता है, लेकिन अगर हम China के कोस्ट की बात करें, जो China का क्लोजेस्ट आइलैंड है, वहाँ से ये Matsu islands are merely 9 kilometres away. So असल में ये वाले आइलैंड्स China के बहुत नज़दीक हैं, राइट। लेकिन क्योंकि मैंने बताया कि Taiwan की गवर्नमेंट इसको गवर्न करती है, तो Taiwan की गवर्नमेंट ने यहाँ पे 9 कोस्ट गार्ड शिप्स तैनात की हुई हैं, जो कि बेसिकली निगरानी रखती हैं कि कहीं कोई China की शिप आके इसको कैप्चर करने की या फिर यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर को ख़राब करने की कोशिश तो नहीं कर रही है, राइट।
ये वाले जो मात्सु आइलैंड्स हैं इसके आसपास चाइनीज़ वेसल्स आती रहती हैं। ये किस काम के लिए आती हैं? चाइनीज़ वेसल्स आती हैं सैंड ड्रेजिंग के लिए, यानी कि वहाँ पे जो ओशन है क्योंकि वो कोस्ट के बहुत नज़दीक है तो वहाँ से मिट्टी निकालनी आसान हो जाती है। चाइनीज़ वेसल्स इसी काम के लिए वहाँ पे आती हैं और चाइना की जो वेसल्स आती हैं ये काफ़ी बड़ी संख्या में आती हैं। Approximately hundreds of Chinese vessels अक्सर आती रहती हैं और चाइनीज़ वेसल्स जो भी आती हैं उनका साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। अगर आप यहाँ पे देखें थाउजेंड से लेके थ्री थाउजेंड टन्स तक का जो साइज़ है वो चाइनीज़ वेसल्स का होता है। और इसके कंपैरिजन में अगर आप देखें जो Taiwan के द्वारा कोस्ट गार्ड शिप्स यहाँ पे तैनात करी गई हैं, इनका size is merely ten to hundred tons. Coming back, China यहाँ पे सैंड को एज अ वेपन कैसे इस्तेमाल कर रही है? देखिए चाइना क्या करती है, मैंने आपको बताया कि वहाँ पे आके बड़ी बड़ी शिप्स आती हैं जो कि बेसिकली मिट्टी को निकालने का काम करती हैं। Taiwan के लिए ये मुश्किल इसलिए हो जाता है because इन शिप्स के ऊपर कभी भी कोई नाम डिस्प्लेड नहीं होता, जिसकी वजह से जो Taiwan के कोस्ट गार्ड में जो कमांडर्स हैं वो भी आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि असल में ये शिप्स कहाँ से आई हैं, इनका सोर्स क्या है। इनफैक्ट Taiwan ने ये कहा कि पिछले साल की बात है, 2020 की बात है, जब Taiwan ने लगभग 4000 से भी ज़्यादा चाइनीज़ सैंड ड्रेजर्स को यहाँ पे देखा है और उनको कईयों को पकड़ने की कोशिश भी करी है। 2019 में अगर आप देखें चाइनीज़ वेसल्स का जो नंबर था it was 600, लेकिन 2020 में ये नंबर बढ़कर 4000 के आसपास पहुंच चुका था। आप ऐसा मान लीजिए लगभग सेवन टाइम्स यहाँ पर नंबर बढ़ चुका था चाइनीज़ सैंड ड्रेजर्स का around the Taiwan island of Matsu, right. और यहाँ पे अगर आप देखें जो जून लास्ट ईयर की बात है, जून 2020 की बात है, उस टाइम पे पूरी दुनिया कोविड नाइन्टीन से भी जूझ रही थी। उस टाइम पे चाइनीज़ ड्रेजर्स ने अपनी जो कार्रवाई है वो काफ़ी बढ़ा दी थी और इन्होंने काफ़ी भारी मात्रा में यहाँ से सैंड को भी इकट्ठा किया और ये इस चीज़ को इस्तेमाल कर रहे थे for various construction projects in China. Now अगर हम चाइना की स्ट्रैटेजी को यहाँ पे समझें तो चाइना की स्ट्रैटेजी बड़ी सिंपल है। चाइना क्या सोच रही है? चाइना ये सोच रही है कि हम एक तीर से दो निशाने मार सकें। सबसे पहला काम तो ऑब्वियसली जैसा कि मैंने आपको बताया, ये बेसिकली पूरी की पूरी जो सैंड है ये चाइना इस्तेमाल कर रही है for various construction projects in their country. ये वाला जो कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है इसकी बात करें तो ये जो सारी की सारी कोस्ट गार्ड की शिप्स हैं, सॉरी, जो सारी की सारी ड्रेजिंग शिप्स आ रही हैं, ऐसा कोस्ट गार्ड की शिप्स का कहना है कि ये सारी की सारी dredging ships basically northern direction में जा रही हैं towards the city of Wenzhou, जहां पे चाइनीज़ गवर्नमेंट ने रिसेंटली एक बहुत बड़ा लैंड रिक्लेमेशन का प्रोजेक्ट शुरू करवाया था। अगर आप वेंजू की लोकेशन को देखें तो इस मैप में काफ़ी आसानी से आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ कहीं पे है मात्सु, ये वाला जो एरिया है ये मात्सु का है, और जो वेंजू की सिटी है जो हमने लाल कलर से दिखाई हुई है, this is the city of Wenzhou. So जो अधिकतर सैंड वेसल्स आती हैं वो सारी की सारी यहाँ से ऊपर चली जाती हैं। तो इसीलिए Taiwan के लोगों को लग रहा है कि ये पूरा का पूरा काम चाइना अपने कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए कर रही है। तो ये तो हुआ पहला निशाना। दूसरा निशाना चाइना का ये है कि एट द सेम टाइम हम Taiwan को प्रेशराइज भी कर सकते हैं, क्योंकि जो आइलैंड है वो Taiwan का है। अगर हम Taiwan को प्रेशराइज करेंगे तो उनके जो नेवल डिफेंसेस हैं उनको हम थका देंगे और धीरे-धीरे हम मात्सु रेजिडेंट्स को भी परेशान करना शुरू कर देंगे, जिससे उनको लगता है कि आगे जाके शायद Taiwan इसके ऊपर अपनी सोवरेनिटी को सरेंडर कर दे और Taiwan इस पर्टिकुलर आइलैंड को चाइना को सौंप दे। So this is how the Chinese are planning over here कि एक तरफ उनकी इकोनॉमी तो आगे बढ़ ही रही है, एक तरफ उनको मिट्टी तो मिल ही रही है, साथ ही में वो स्ट्रैटेजिकली Taiwan को भी चैलेंज कर सकें। यहाँ पे अगर आप देखें इस पूरे के पूरे कार्रवाई का जो मात्सु के रेजिडेंट्स के ऊपर नुकसान हो रहा है वो क्या-क्या हो रहा है। सबसे पहले तो जो लोकल इकोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा डिसरप्ट हो चुकी है। ये कैसे, देखिए अक्सर जब चाइना के कुछ वेसल्स आती रहती हैं, चाइना की तरफ से कुछ एयर स्ट्राइक्स आती रहती हैं, तो मात्सु के लोगों में एक डर बैठ जाता है। यही नहीं, अगर आप देखें जब, अ, ये मल्टीपल सैंड ड्रेजिंग वेसल्स यहाँ पे लैंड करती हैं, आती हैं, तो कई बार ये अपने रास्ते में अंडर सी कम्युनिकेशन केबल्स को भी डैमेज कर देती हैं, जिसकी वजह से, अ, कई सारे जो मोबाइल फ़ोन कनेक्शंस हैं, कई सारे इंटरनेट सेवाएँ हैं, उनमें भी बाधा-, बाधाएँ देखने को मिली हैं। यही नहीं, वहाँ के जो रेजिडेंट्स हैं और वहाँ के जो टूरिस्ट हैं उनको भी डर लगता है। ऑब्वियसली जब लोकलाइट्स को डर लगता है तो टूरिस्ट को भी डर लगता है। जब वो वहाँ पे आते हैं तो उनको लगता है कि मे बी शायद कोई अटैक ना हो जाए, मे बी शायद चाइनीज़ गवर्नमेंट कुछ कर ना दे। एंड लोगों का ये भी मानना है कि जो ये एक्सेसिव सैंड ड्रेजिंग हो रही है इसकी वजह से जो वहाँ की मरीन लाइफ है, जो वहाँ का फिश कैच है, ये भी कम हुआ है। इसके कुछ उदाहरण भी आपके सामने हम शेयर करेंगे। देखिए मात्सु जो है ये असल में एक बहुत ही पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। हिस्टोरिकली काफ़ी फेमस था मात्सु, और क्योंकि वहाँ पे पुराने घर बने हुए थे तो वहाँ पे Taiwan के लोगों ने उन घरों को गेस्ट हाउसेज में कन्वर्ट कर दिया है। लेकिन, अ, चाइना ने क्या किया कि यहाँ पे जितने भी टूरिस्ट आ रहे थे वो चाइना की इन एक्टिविटीज़ की वजह से अब लोकलाइट्स भी वहाँ पे ऑब्वियसली डरते हैं, और क्योंकि टूरिस्ट भी अब, अ, लोकलाइट से ही सीखते हैं तो टूरिस्ट भी आके ऑब्वियसली डरने लगे हैं। साथ ही में अगर आप देखें एक यहाँ पे एक पर्टिकुलर, अ, वहाँ पे लोकल सी फूड रेस्टोरेंट चलाने वाला कोई है, चेन कुयो चियांग, इन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि फिश कैच में भी काफ़ी भारी गिरावट देखने को मिली है। पिछले साल वो बोलते हैं कि पिछले साल जब मैं एक बार जाता था तो लगभग 39 टू 40 फिशेस कैच करता था, लेकिन अब मैं जाता हूँ तो मेरे हाथ में बिलो 10 फिशेस आती हैं। ऐसे आंकड़े उन्होंने यहाँ पे बताए हैं। ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से सैंड ड्रेजिंग की वजह से जो अंडर सी कम्युनिकेशन केबल्स हैं वो भी डिसरप्ट हो रही हैं, जिसकी वजह से मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट सेवाओं में भी काफ़ी ज़्यादा बाधाएँ देखने को मिल रही हैं। नाउ ऑब्वियसली जब इस चीज़ का पूरा का पूरा चाइना से रिएक्शन लिया गया कि आपको क्या लगता है कि आपकी कंट्री ऐसा कर रही है, तो चाइना का एक ऑफिस बनाया गया है जिसका नाम है चाइनाज Taiwan अफेयर्स ऑफिस। इन्होंने यहाँ पे कहा कि Taiwan के जो क्लेम्स हैं ये सभी के सभी बेसलेस हैं, एंड साथ ही में उनको लगा कि अच्छा मौका है, साथ में हम ये भी घोषित कर दें कि, अ, Taiwan जो है वो चाइना का ही एक इनसेपरेबल पार्ट है, वो एक अलग देश नहीं है, राइट। ये तो थी पूरी की पूरी कहानी। अगर आप यहाँ पे देखें हमने शुरुआत में कहा था कि ये चाइना का सबसे लेटेस्ट वेपन है, तो यहाँ पर असल में ये वेपन किस तरीके से काम कर रहा है उसको समझ लेते हैं। कई सारे एक्सपर्ट्स हैं, कई सारे ऑब्जर्वर्स हैं जो कि बोल रहे हैं ये चाइना का ग्रे जोन वॉरफेयर का एक तरीका है, जिसमें कि चाइना क्या करता है, वो बेसिकली इर्रेगुलर टैक्टिक्स का इस्तेमाल करता है, यानी कि अजीबोगरीब तरीकों का इस्तेमाल करता है सो that वो अपने दुश्मन को एग्जॉस्ट कर सके, यानी कि उसको थका सके, लेकिन वो असल में अपने दुश्मन के साथ कभी भी युद्ध नहीं करेगा, कभी भी जंग नहीं करेगा। वो केवल उसको थकाना चाहता है सो that वो एक टाइम आए जब वो गिव अप करके अपने हाथ खड़े कर दे, सरेंडर कर दे और बोल दे कि ठीक है, हम अपनी जो संप्रभुता है वो आपको सौंपने के लिए तैयार हैं। ये उन्होंने बताया कि ये जो Sand Dredging का तरीका है ये बेसिकली चाइना का लेटेस्ट तरीका है, जब वो बड़े-बड़े जहाज़ भेजकर, अ, दूसरे देश को डरा रहे हैं। इसके पहले भी तो चाइना ये करता आया है। उन्होंने कहा कि पीएलए जो है, जो चाइना की, अ, पीपल्स लिबरेशन आर्मी है, इन्होंने कई बार वॉर प्लेन्स भेजे हैं जो कि Taiwan की तरफ अप्रोच करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली कुछ अटैक नहीं करते। लेकिन जैसे ही चाइनीज़ गवर्नमेंट अनाउंस करती है कि हम वॉर प्लेन्स भेज रहे हैं, ऑब्वियसली Taiwan एकदम से सतर्क हो जाता है। तो ये करता कुछ नहीं है, अल्टीमेटली Taiwan एक छोटी कंट्री है, Taiwan के रिसोर्सेज को ड्रेन आउट करते हैं और साथ ही में जो उनकी आर्म्ड फोर्सेस हैं उनकी विल को भी इरोड करते हैं, उनकी विल को भी कहीं ना कहीं उनकी मोटिवेशन को कम करते हैं। और ये कर कैसे रहे हैं, ये बेसिकली ऐसे हरासमेंट वाले काम बार-बार कर कर के रूटीन प्रोसीजर बना बना के उनको तंग करने का ये कारोबार चाइना यहाँ पे कर रही है। इनफैक्ट इसके कई सारे हम एविडेंसेस भी आपको दिखा सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया टुडे की ये खबर है, मई 27 की बात है। इस टाइम पे कोविड नाइन्टीन अपनी पीक पे था। उस टाइम पे जी जिनपिंग ने कहा चाइनीज़ मिलिट्री को टू प्रिपेयर फॉर वॉर। उस टाइम पे लगा कि शायद वाकई में चाइना इस मौके को इस्तेमाल करने वाली है, Taiwan के सामने जंग लड़ेगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं रियलिटी में। सिमिलरली ये मई के बाद आप देख सकते हैं अक्टूबर 18 की खबर है। इस टाइम पे क्या हुआ था, जी जिनपिंग ने खुद ने जाके एक, अ, Taiwan के कोस्ट के, अ, चाइना और Taiwan के जो बीच का एरिया है वहाँ पे जाके अपनी एक, अ, नेवी के कमांड से मिले जाके, और उन्होंने कहा कि आप तैयार रहिए, हमें कभी भी जंग करनी पड़ सकती है। बस इतना सा उन्होंने कहा था और लोगों को लगा शायद फिर से एक पॉसिबल मिलिट्री इन्वेजन हो सकती है Taiwan की। सो अगेन बेसिकली ये कुछ ऐसे तरीके हैं जिसके माध्यम से चाइना एक कहीं ना कहीं डर पैदा करना चाहता है and at the same time Taiwan के जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं उनको ख़त्म करना चाहता है। इसको कहा जा रहा है चाइना का psychological warfare या फिर इसको ग्रे जोन वॉरफेयर भी कहा जा रहा है। सो ऑब्वियसली ये वाली जो चीज़ है ज़्यादा अच्छी नहीं है। नाउ Taiwan ने लेकिन यहाँ पे इस पर्टिकुलर जो Sand Dredging वाला जो पूरा कारोबार हो रहा है इस चीज़ को लेके Taiwan ने अपनी रणनीति घोषित कर दी है। इनफैक्ट जस्ट पिछले साल की बात है, दिसंबर 2020 की बात है, अ, प्रेसिडेंट साई इंगवेन इन्होंने कहा कि हम यहाँ पे अपने देश के लिए, अपने कोस्ट गार्ड के लिए aircraft carrier killer type boats लेके आने वाले हैं जो कि लेटेस्ट वेसल्स हैं, जो कि हमारे कोस्ट गार्ड की क्षमताओं को काफ़ी बढ़ा देंगे। इनफैक्ट इन्होंने ये भी कहा कि हम आगे जाके more than 100 new coast guard boats will be built in the next decade. आप देख सकते हैं वियॉन की ये खबर है दिसंबर 11।
इन्होंने कहा कि हम इतनी तेज़ी से कोस्ट गार्ड बोट्स को बढ़ाना चाहते हैं सो that हम चाइनीज़ ड्रेजिंग के ऊपर किसी भी तरह की मर्सी शो ना कर पाएँ। सो Taiwan अपनी स्ट्रैटेजी को शुरू कर चुका है। It remains to be seen कि एग्जैक्टली यहाँ पे, अ, क्या होता है। And with that I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.